नमस्कार दोस्तों आपका स्वागता संतलो जी टेक में और इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करेंगे कैनन के 1300D की चलिए शुरू करते हैं हाँ तो दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं इस कैमरे के अंदर हमें 16GB का मेमरी कार्ड दिया गया है जो कि इसके अंदर है और यह वाइफाई और NFC सपोर्ट करता है यह कैमरा जो है 18MP का है हाँ तो दोस्तों एक बारी पढ़ लेते हैं कि इसके अंदर बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है सबसे पहले तो एक डिजिटल कैमरा जो कि उसकी बॉड़ी कही जाती है वो मिलती है एक 18-55 का लेंस मिलेगा स्ट्राप मिलेगा एक बैटरी मिलेगी एक बैटरी का चार्जर मिलेगा चले देखते हैं एक बारी कि इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या दिया गया है सबसे उपर दोस्तों देखा जाए तो एक गाइड बुक दी गई है लिड को ओपन करते ही सबसे पहले हमें उपर दिखेगा एक मेमरी कार्ड जो की 16GB का हमें दिया गया है यहाँ पर लेक्सर करके कंपनी है उसका एक गरेंटी कार्ड हो गया इस पूरे box का इस unboxing का सबसे बड़ा main part जो की camera की body है उसे देखते हैं कैसा है चलो ऐसा करते हैं इसको थोड़े देर बार देखते हैं और देखते हैं दोस्तों इसके अंदर क्या क्या दिया गया है एक cannon का strap दिया गया है charging adapter की cable दी गई है यह रा खुद charging adapter जो की black color का है इसक चार्ज होने में यह connecting cable दी गई है कि आप इससे photos वगरा transfer कर सके और main एक और चीज जो इसका second part main माना जाता है जो की है lens यहां पर दोस्तों हमें मिल रहा है 18-15 का lens Canon की तरफ से जिसके अंदर image stabilizer भी है काफे rich quality में यह build-up है और इसकी build quality seriously देखा जाए तो बहुत ज्यादा अ कि if you want to use it अगर आप इसको use करना चाते हैं तो go for it otherwise आप इसको बंद भी रख सकते हैं चलिए देखते हैं कि असली में जो इसकी body है वो कैसी है black color की इतना प्यारा model जिसके आगे leather का touch दिया गया है बहुत अच्छी high quality का यह लग रहा है camera जबकि Canon का यह basic model माला जाता है look wise camera बहुत अच्छा है यहाँ पर सारे options दिए गए आप देख सकते हैं कि सारे buttons और सारे options right side में दिए गए हैं मतलब यह one-handed uses के लिए कि कोई भी बंदा आराम से इसको use कर सके और यह जो leather की grip है यह बहुत help करती है इस camera को हाथ में पकड़ने से otherwise अगर इसमें plastic होता तो इसम zoom and zoom out का button है यह toggle है जिसे आप switch कर सकते हैं कि आपको lens के तुरू देखना है या फिर screen के तुरू इसके buttons की quality अगर press करके देखा तो काफी अच्छी है यह जो hook दिए गए हैं यहाँ पर आप strap लगा सकते है अपना और यहाँ दोस्तों left side में आपको मिल जाएंगे तीन connector जिसक flip card से big billion day sale के अंदर और दोस्तों मुझे पढ़ा है यह सिरफ 18,500 का 18,500 वाले deal सिरफ 12 बज़े आई थी उसके बाद वो deal चली गई तो मेरे को लगता है मैं काफी lucky रहा कि मैंने उससे प्रचेस कर लिया स्टिल मैं इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल रहाँ कि अगर आपको देखना है या परचेस करना है तो लेंस एक बार इसका टैच करके देखते हैं कि उसके बाद इसकी लुक कैसे आती है दोस्तों जो आप यह mirror देख रहे हैं यह बहुत sensitive होता है इसके ओपर कभ चोटा सा एक बटन दिया गया है यह उसके लिए अगर कभी लेंस उतारना हो यह दूसरा लेंस लगाना हो तो आप उसको यूज कर सकते हैं और लुक दोस्तों बहुत अच्छी है मेरे काम के लिए मेरे को लगा कि यह camera ठीक है भी फिलाल के लिए बाकि अगर आपने इसकी देखने हैं तो मैंने लिक नीचे दिस्क्रिप्शन में दिया गया है अगर आपने देखना है कि कितने का या क्या है इस टाइम तो आप जाके ज़रूर देख सकते हैं तन्यवाद दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आगी है तो लाइक करना ना भूले और नीचे वाले लाल बटन को दवाना ना भूले